नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज नए साल में आज दो तारीख मैं आपको दो प्रयोग घरेलू बताऊंगा। पहला गैस और बदहजमी। ये बीमारी बहुत होती है क्योंकि खान पान शुद्ध नहीं, रहन सहन शुद्ध नहीं और आदमी मेहनत कसरत कुछ नहीं करता, इस वजह से पड़ा रहना, बैठे रहना और टहलना नहीं इत्यादि कई कारणों से गैस और बदहजमी पैदा होती है और आदमी इधर उधर की दवाइयां खाता रहता है। तो मैं आपको घरेलू प्रयोग बताता हूं। सबसे पहले आपको खाना बिल्कुल निश्चित समय पे खाना चाहिए, टाइम पे खाना खाना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। अब मैं आपको प्रयोग बताता हूं। देखिए, शहद के अंदर थोड़ा नींबू का रस डाल करके और उसको दो बार चाटने से गैस और बदहजमी ठीक होती है। अगला नुस्खा जो मैं आपको दे रहा हूं, हींग हींग को तवे पे थोड़ा दो बूंद घी डाल के भून लेवें। हींग, लहसुन और सेंधा नमक, इनको आप पीस करके और चने के आकार की गोलियां बना के सुखा लेवें। ये गोलियां जब भी आपको बदहजमी, <clears throat> पेट में गड़बड़, गैस बने तो दो टाइम तो लेनी है, कभी कभी आप तीन या चार दफे भी ले सकते हैं ठंडे जल के साथ, अथवा ये टेस्टी हुए चूस भी सकते हैं। अगला नुस्खा जो मैं आपको दे रहा हूं कि खाने के समय भोजन जब आप करें तो उबला हुआ पानी जो ठंडा हो वो आप इस्तेमाल करें तो आपकी गैस नहीं बनेगी। फिर मैं जो नुस्खा दे रहा हूं, देखिए, सौंठ का पाउडर, थोड़ा सा सौंठ का पाउडर को शहद से मिला करके और ऊपर चाट करके गुनगुना पानी पीने से गैस और बदहजमी ठीक होती है। और जिनको गैस और बदहजमी होती है उनको लौंगो, लौंग यानी कि दस बारह लौंग को एक गिलास पानी में उबाल करके और लौंग को फेंक देवें और वो पानी पीने से गैस और बदहजमी में आराम मिलता है। अगला नुस्खा जो है, जीरा, सौंफ और अजवाइन। जीरा, सौंफ, अजवाइन, इन्हें सुखा करके और पाउडर बना लें और थोड़ा सा इतना सा सुबह और शाम को शहद के साथ चाटने से गैस और बदहजमी ठीक होती है। देखिए, वैसे घरेलू नुस्खे इतने हैं कि मैं बोलता बोलता थक जाऊं और आप करते करते थक जाएंगे। जो खास खास हैं मैंने नुस्खे आपको दिए हैं। अब मैं जो मेरा आजमाया हुआ जो नुस्खा है ये मैं आपको और दे रहा हूं। देखिए, एक जो पीपल का पेड़ होता है, पीपल का पेड़ का बड़े से बड़ा साइज का पत्ता, एक पत्ता मए डंठल के आपको लेके आना है और उसको आप लाने के बाद सुबह आप ले, शाम को लावें, शाम को ला करके और एक कांच के गिलास में पानी भर के उस पत्ते को उसके अंदर डंठल सहित डुबो दें और ऊपर ढक के रख दें। सुबह आप जब नाश्ता वगैरह कर लें आठ नौ बजे, तो उस पत्ते को निकाल के पानी फेंक देवें और उसका डंठल को तोड़ करके वो फेंक देवें और उस पीपल के पत्ते के ऊपर एक इमली का बीज होता है इतना सा, उसके बराबर सेंधे नमक की डली रखें और पान की तरह यूं करके और आप पान मुंह में दबा लें और उसको चबाएं नहीं, उसका कस आप लेते रहें, उसको निगलना नहीं है। उसका जब आपको लगे कि पूरा कस अंदर चला गया तो जो बाकी है उसको आप थूक देवें और कुल्ला करें तो करें, न करें तो कोई ऐसी बात नहीं। ये प्रयोग यदि आप 21 दिन कर लेंगे तो गैस और बदहजमी का नाम नहीं रहेगा। आप नोट कर लो इस बात को। ये मेरा आजमाया हुआ और किसी संत महात्मा का बताया हुआ नुस्खा है, इसमें कोई खर्चा नहीं। इतना साग सेंधा नमक पांच पैसे का, दस पैसे का एक, ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा आप जरूर करें। इकतीस दिन भी कर सकते हैं, बाकी इक्कीस दिन ही बहुत होते हैं। दूसरा जो मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है वो भी बहुत सरल है। देखिए, आप इनो वगैरह जो भी गैस बदहजमी होती है, कोई कोका कोला पी लेते हैं, कोई इनो पी लेते हैं, आप ये प्रयोग नहीं करें। आप अपने घर पे soda bicarbonate, soda bicarbonate आप मेडिकेटेड जो अंग्रेजी दवाइयों की दुकानें हैं वहां पे मिलता है। एक इतना सा डिब्बा आपको महज पच्चीस तीस रुपए के अंदर, चालीस रुपए में मिल जाएगा, जो आपके बहुत लंबे समय चलेगा। उसको ला करके सोडा बाई कार्ब को एक कांच की शीशी के अंदर भर ले में, ऊपर लेबल लगा दे में सोडा बाई कार्ब। इसको कई लोग खाने का सोडा भी बोलते हैं, लेकिन जो खाने का सोडा होता है वो थोड़ा हल्का होता है और जो सोडा बाई कार्बोनेट के नाम से आता है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का सोडा होता है। तो जब आपको गैस और बदहजमी हो तो एक कटोरी गुनगुना हल्का साग पानी, यदि सर्दी हो तो, गर्मी हो तो नहीं, एक कटोरी थोड़ी खाली रख करके वो पानी भर लेवें और उसके अंदर एक नींबू निचो देवें और थोड़ी पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर और पिसा हुआ सेंधा नमक और पिसी हुई थोड़ी सी सौंठ, ये उसमें डाल दें, यानी कि ये तीनों चीजें भी एक चम्मच उसमें डाल दें और एक चम्मच सोडा बाई कार्ब उसमें डाल दें। यानी कि पानी के अंदर सोडा बाई कार्ब एक चम्मच और सौंठ, काली मिर्च, ये सेंधा, ये अंदाज से और एक नींबू उसमें निचो दें। तो सोडा बाई कार्ब जैसे ही आप एक चम्मच डालें तो फिर पड़ा नहीं रखे, तुरंत उसको चम्मच से हिला के पी जाएं। मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि इधर आपने पिया और उसके 10 या 15 मिनट के अंदर, 10 मिनट तो बहुत होते हैं, आपको एक डकार आएगी। डकार आते ही आपको आराम आ जाएगा बदहजमी से, और उसके थोड़ी देर बाद गैस भी पास हो जाएगी। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई बैड इफेक्ट नहीं। इसको जब भी गैस ज़्यादा बने तो इस प्रयोग को आप करें। ये टेस्ट ट्यूब बनता है। और देखिए, रोज तो कोई चीज भी करना ठीक नहीं, जब आपको गैस की परेशानी हो इसको आप कर सकते हैं। तो ये दो पीपल का पत्ता और ये सोडा बाई कार्ब का, ये मैंने आपको नुस्खा बताया। इसके अलावा जो इतना भी नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए उनके लिए मैं आपको एक आयुर्वेदिक की गोली बताता हूं जो बड़ी सिंपल गोली है। उसका नाम है चित्रकादि वटी, यानी कि चित्रक की छाल से वो गोली तैयार होती है। उसका नाम है चित्रकादि वटी। ये दो गोली सुबह, दो गोली शाम को खाना खाने के बाद ठंडे पानी से, या तो आप चूस लीजिए, थोड़ी सी कड़वी होती है तो आप पानी से निगल लीजिए। इसको दस बीस दिन आप लेने से आपकी गैस और बदहजमी ठीक होगी। एक और जो मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है गैस और बदहजमी का, वो बहुत सरल और बहुत प्यारा नुस्खा। बाजार में बना बनाया आपको हिंगाष्टक चूर्ण, हिंगाष्टक चूर्ण, हींग अष्टक चूर्ण, शॉर्ट में इसका नाम है हींग अष्टक चूर्ण। तो ये आप किसी भी अच्छी फार्मेसी का, मैंने अब तक जितना हींग अष्टक चूर्ण काम में लिया है उनके अंदर सर्वश्रेष्ठ झंडू फार्मेसी का है।
देखो, मेरी कोई दूसरी और फार्मेसियों से जाती दुश्मनी नहीं, लेकिन एक तो झंडू बाम, उसके टक्कर की अब तक कोई बाम नहीं निकली, और एक हिंगाष्टक चूर्ण झंडू का, उसके मुकाबले कोई चूर्ण नहीं। और वैसे ही जैसे शरबत रूह अफ़ज़ा हमदर्द बनाता है तो उसके कंपटीशन में कई बड़ी बड़ी फार्मेसियाँ उतरी, लेकिन उनको कामयाबी नहीं मिली। देखिए, जिनके हाथ में सफा है और जो जानते हैं वो चीज वो ही बना सकते हैं, हर आदमी नहीं बना सकता। तो कोई जरूरी नहीं कि आप झंडू का ही हिंगाष्टक चूर्ण लाएं, कोई जो भी फार्मेसी का मिले आप हिंगवाष्टक चूर्ण, हींग अष्टक यानी कि हींग के साथ आठ आठ चीजों का जो कॉम्बिनेशन होता है वो हिंगाष्टक चूर्ण कहलाता है। खूब मिलता है बाजार में, एक डिब्बिया ले आवे। इसका प्रयोग का जो तरीका है वो आप ध्यान से सुने। जब आप खाना खाने बैठे हैं तो इतना सा हिंगाष्टक चूर्ण आप यूं समझिए दो ग्राम, दो से तीन ग्राम ये अपनी थाली के अंदर रख लेवें। और अगर आपकी खुराक चार चपाती खाने की है, चार, ये मेरी उंगलियां देख लीजिए, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले हिंगाष्टक चूर्ण जो आपकी थाली में है उसमें दस बीस बूंद आप गाय का घी डाल देवें, या जैसा भी घी हो डाल देवें, और अंगुली से यूं उसको वो पेस्ट की तरह हो जाएगा। तो सबसे पहले आप उसको चाट लेवें, आधा चाटें, आधा छोड़ देवें। फिर आप दो चपाती खा लेवें। दो चपाती खाने के बाद जो और आधा बचा हुआ है उसको आप फिर चाट लेवें और बाकी की दो चपाती खा लें। ये प्रयोग आप दोनों समय करेंगे तो आपको न तो बदहजमी होगी और न आपको गैस होगी। हींग के अंदर इतनी शक्ति है गैस को पास करने की, उसका कोई मुकाबला नहीं। इस चूर्ण को आप घर पे भी बना सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, बाजार में खूब मिलता है। तो ये प्रयोग इक्कीस दिन करें। अब इसके अंदर कोई आप कोई सोचे नहीं, अगर आपसे कुछ भी नहीं होता है तो खाने के बाद आधा चम्मच हिंगाष्टक चूर्ण मुंह में डाल के पानी पी लें, वो भी काम करेगा। लेकिन इस तरह घी के अंदर मिला के और आधा भोजन करने के बाद फिर उसको चाट के आधा भोजन करने से वो भोजन के बीच के अंदर आ जाता है, तो वो खाना डाइजेस्ट हो जाता है और आपको कोई गैस नहीं बनने देगा, आपकी गैस खारिज होगी। इसके अलावा और बहुत से नुस्खे हैं, लेकिन जितना मैं आपको खास खास चीज है वो दे सका हूं, घरेलू ये आपको नुस्खे दिए हैं मैंने। ये गैस और बदहजमी में काम में लीजिए। इसके अलावा आपको भूख नहीं लगती है, हजम नहीं होता है, उसमें भी ये काम करेंगे। अब दूसरा जो मैं आपको नुस्खा दूंगा वो है एनीमिया।
एनीमिया शरीर में रक्त की कमी कईयों को हो जाता है, हेमोग्लोबिन कम हो जाता है। तो देखिए पांच ग्राम शहद और दस ग्राम गाय का मक्खन और उसमें तीन बूंद अमृत धारा। मैं आपको जो नुस्खा दूंगा वो सबसे बेस्ट से बेस्ट नुस्खा दूंगा। पांच ग्राम शहद, दस ग्राम मक्खन और उसमें तीन बूंद अमृत धारा जो बनी बनाई मिलती है, ये डाल के रोज सवेरे एक बार खाने से इक्कीस दिन आपको गैस और ये सॉरी एनीमिया की शिकायत खत्म हो जाएगी। एक महीना भी ले सकते हैं। दूसरा जो एनीमिया का जो है वो भी बहुत सरल है। सहजन के पेड़ आसपास खूब होते हैं, हर घरों में भी सहजन के पेड़ लगाते हैं। तो सहजन की जो छोटी छोटी पत्तियां होती है उनकी सब्जी एक महीना बना के खाने से तीन पॉइंट हेमोग्लोबिन आपका बढ़ेगा। अब मेरा जो आजमाया हुआ जो नुस्खा है हेमोग्लोबिन बढ़ाने का, रक्त की कमी को दूर करने का, वो देखिए बायोकेमिक है। बायोकेमिक के अंदर फेरम पोस्ट थ्री एक्स, होम्योपैथिक के अंदर ही बारह दवाइयां अलग से हैं जो बहुत सरल हैं। तो उसमें से एक दवा है, उसका नाम है फेरम पोस्ट। तो फेरम पोस्ट थ्री एक्स ही लेना, सिक्स एक्स भी आता है, बारह एक्स भी आता है, ये आप बिल्कुल नहीं लेवें। फेरम फोस थ्री एक्स इसकी तीन तीन टिकिया टिकिया में आता है। दिन में आप चार बार दो महीना एक महीना चूसें। मेरा ये दावा है कि एक महीना फेरम फोस अगर आप दिन में तीन या चार बार चूस लेंगे, चार चार टिकिया, तो तीन पॉइंट हेमोग्लोबिन आपका बढ़ जाएगा। और अगर नहीं बढ़े तो आप मेरे ऊपर कुछ भी कार्रवाई कर सकते हैं, मेरे को मंजूर है। क्योंकि ये मैं इसलिए कहता हूं, कोई अहम की बात नहीं है मेरे दोस्तों, मैं कोई घमंड की बात नहीं करता, लेकिन आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए थोड़ा मेरे को उस हिसाब से बोलना पड़ता है। और मैंने ये कईयों को दिया है जिनको एनीमिया की शिकायत। इस फेरमफोस थ्री एक्स को कोड़ियों में आती है ये दवा, आपके सौ रुपए में तो पूरे एक महीने का इलाज हो जाएगा, इतने आ जाएगी। इंडिया की मिले बनी हुई इंडियन लो, जर्मनी मिले जर्मनी लो। इसके अलावा ये पीलिया जो हो जाता है उसके अंदर भी ले सकते हो और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई बैड इफेक्ट नहीं। एक महीना दो महीना लो, अगर आपका हेमोग्लोबिन नौ पॉइंट आ गया है तो वो ग्यारह बारह आ जाएगा, अगर दस आ गया है तो तेरह आ जाएगा। तेरह और चौदह ये इतना तो रहना चाहिए आदमी का हेमोग्लोबिन। तो फेरमफॉस थ्री एक्स इसकी पेटेंट और रामबाण दवा है। इसका प्रयोग मैंने अपने जीवन में किया खुद ने, और मैंने कई सैकड़ों रोगियों को दिया, ये आज तक भी फेल नहीं गया। तो दोस्तों आज मैंने दो नुस्खे दिए, गैस और बदहजमी, और दूसरा नुस्खा एनीमिया का दिया। एनीमिया के अंदर और भी बहुत सी दवाइयां हैं, लेकिन अधिक उस चक्कर में पड़ने से कोई फायदा नहीं। ये जो मैंने नुस्खा दिया है यही बहुत है। दो तो आपको घरेलू नुस्खे दिए हैं और एक बायोकेमिक का नुस्खा दिया है। आप इनका प्रयोग कीजिए, आप स्वस्थ होइए और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.